हाई फ्रेंड, कैसे हो? मैं और फिर से आपका स्वागत है। काफ़ी दिनों से मैं इस चैनल पे एक्टिव नहीं था, वीडियोस आप लोगों को देखने को नहीं मिले थे, लेकिन अब आपको जो है प्रॉपर वीडियोस टाइम पे देखने को मिलेंगे। सो, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Redmi 12 5G device या फिर Poco M6 Pro 5G device के लिए hyperos का जो अपडेट आया था उसके बारे में। काफ़ी ज़्यादा वीडियो डिले हो चुका है, लेकिन मैं इसको एक रिव्यू के तौर पर आप लोगों के सामने पेश नहीं कर रहा हूँ, इस वजह से पेश कर रहा हूँ आप लोग इस पर जो है वीडियो को देखेगा और शेयर कीजिएगा ताकि क्या कंपनी के पास एक फीडबैक चला जाए। तो एक फीडबैक के तौर पे मैं इस वीडियो को अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि रिव्यू तो ये पब्लिक रोलिंग आउट हो चुकी थी और बिजी रहने का रीज़न ये था कि मेरी खुद की शादी थी बाईस को, तो इस वजह से क्या है कि टाइम मिला ही नहीं। पिछले एक महीने और लगभग हो चुका था, फोर्टी फाइव डेज़ के आसपास का टाइम हो चुका है। वन मंथ फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर मैंने यूट्यूब पे वीडियोज़ वगैरह जो है अच्छे से अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन अब कोशिश करूँगा कि सारे वीडियो जो है आपको रेगुलर देखने को मिले। तो चलिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जब से मैंने चैनल शुरू किया तब से लेकर अब तक एक टाइम ऐसा है जिसके अंदर मैंने वीडियोस को इतना डिले किया, बाकी किसी भी कंडीशन के अंदर मैंने इतने वीडियोज़ को डिले नहीं किए। सो चलिए अब बात करते हैं कि इस अपडेट के अंदर क्या हुआ था। तो मैंने आपको बता दिया था, एक वीडियो मैंने ऑलरेडी इसका अपलोड कर दिया था, चार्जिंग टेस्ट मैंने इसका कर दिया था, बैटरी ड्रेन टेस्ट मैंने नहीं किया था, लेकिन मैं सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इतने दिनों के अंदर इस डिवाइस को मैंने पर्सनली यूज भी किया, तो वो एक्सपीरियंस भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सो वर्जन की बात करें तो ये इसका वर्जन था जो है 1.0.4.0 का। एंड फ्रेंड यहाँ पर बात करें तो एक सिक्योरिटी पैच जो है इसका चेंज किया गया था, लेकिन क्या कुछ जो चीज़ें चेंज करनी थी वो चेंज हुई है। चार्जिंग स्पीड मैंने ऑलरेडी दे दी है, लेकिन बैटरी ड्रेन इशू इस डिवाइस के अंदर था और अभी भी बैटरी ड्रेन का इशू जो है इस डिवाइस के अंदर बरकरार है। पहले ये डिवाइस काफ़ी अच्छी इसकी परफॉर्मेंस थी, डिसेंट थी। ये बारह हज़ार का डिवाइस है तो उस हिसाब से जब हमने बाई किया था तो एक डिसेंट परफॉर्मेंस जो ये डिवाइस निकाल कर दे रहा था, लेकिन जैसे जैसे इस डिवाइस को अपडेट आ रहे हैं, अपडेट आने के बाद डिवाइस बिल्कुल भी जो है परफॉर्मेंस डाउन चली जा रही है। किसी भी डिवाइस के लिए hyperos का अपडेट आया ना, hyperos जिस भी डिवाइस के लिए है, hyperos भाई बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है। इन लोगों ने पता नहीं किस तरीके से डेवलप की है, बिल्कुल भी नहीं है। अब इस डिवाइस के अंदर मतलब नाइन परसेंट बैटरी है, आप चार्ज कर लो, एक तो चार्जिंग स्पीड इसकी बहुत ही ज़्यादा स्लो है, उल्टा राजस्थान के अंदर गर्मी बहुत ही ज़्यादा है, फिफ्टी डिग्री के आसपास टेम्परेचर चला जाता है, लेकिन ये हीट इतनी जल्दी गेन करता है कि पूछो मत। मतलब कि नाइट के अंदर भी हीट करता है, दिन के अंदर हीट करे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, नाइट के अंदर राजस्थान में टेम्परेचर ठीक रहता है, उसके बाद भी ये बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करता है और यूजेबल नहीं रहता डिवाइस। चाहे आप कैमरा ओपन कर लो, चाहे आप कॉलिंग करो, कुछ भी करो, मतलब बिल्कुल भी यूजेबल नहीं रहता है। बहुत ही ज़्यादा जो है ना स्लो वर्क करता है, बहुत ज़्यादा स्लो वर्क करता है। ऐसा फील कराता है कि जैसे हम डिवाइस जो है मतलब कि दो हज़ार सात आठ के जो डिवाइसेस आए थे वो डिवाइस यूज़ करे उस तरीके का जो है ना ये डिवाइस फील कराता है। या उसके बाद जो रेड वो जो आए थे सैमसंग जे टू आया था, वैसी परफॉर्मेंस है ना ये डिवाइस निकाल कर दे रहा है। बिल्कुल भी ऐसा लगता ही नहीं है कि यार बारह हज़ार का डिवाइस है या जो लेटेस्ट डिवाइसेस आ रहे हैं एंड्रॉइड फोर्टीन पे आ रहे हैं, अब एंड्रॉइड इतना इंप्रूव हो चुका है, वैसा फील ही नहीं कराता है। जैसे जैसे अपडेट आ रहा है बिल्कुल कचरा होता चला जा रहा है। कैमरा क्वालिटी इसकी बैक कैमरे की मुझे अच्छी लगी, अब अपडेट आया उसके बाद थोड़ी सी और इंप्रूव हुई है, लेकिन जो चीज़ें इंप्रूव होनी चाहिए थी वो नहीं है। परफॉर्मेंस भाई बिल्कुल डाउन है इस डिवाइस की। अंततः तो बेंचमार्क वगैरह मैं नहीं बताऊंगा और हीटिंग इश्यू मैंने बता दिया इस डिवाइस के अंदर भी है, एंड थोड़ा सा गर्मी का रीजन है, इस वजह से डिवाइस तो जल्दी हीट गेन करता है। लेकिन सबसे बड़ा इश्यू है कि डिवाइस यूजेबल नहीं रहता। आप डिवाइस यार कितना भी हीट हो, कम से कम इतना यूजेबल रहना चाहिए कि जिससे आप कॉलिंग कर पाओ, लेकिन ये उतना यूजेबल नहीं रहता है और हीट होकर डिवाइस स्विच ऑफ हो जाता है और या फिर जो है डिस्प्ले ब्लैक हो जाती है। तो बहुत सारे बग जो है नए इस अपडेट के अंदर में देखने को मिले। आप लोग बग के बारे में कमेंट कीजिएगा, कंपनी के यार आप लोग फीडबैक सेंड कीजिए। जब तक आप फीडबैक सेंड नहीं करोगे तब तक जो है ना हमारी प्रॉब्लम का समाधान नहीं होगा। जितने ज़्यादा आप फीडबैक सेंड करोगे उतना ज़्यादा कंपनी को देखेगी और जैसे ही देखेगी तो आने वाले अपडेट्स के अंदर जो वो इंप्रूव करेगी, क्योंकि हो सकता है कंपनी भाई इस डिवाइस को भूल चुकी है, अपडेट आने के बाद टेस्ट नहीं किया या ये अपडेट रिलीज़ किया, इसको बीटा के अंदर इतने अच्छे से टेस्ट नहीं किया हो, इस वजह से इतने सारे बग आ रहे हो। hyperos अभी स्टेबल नहीं हो, स्टेबल अब तो हो जाना चाहिए था क्योंकि छः महीने के आसपास का टाइम हो चुका है, रोलिंग आउट शुरू हुए, तो यार स्टेबल होना चाहिए था, लेकिन स्टेबल तो बिल्कुल भी नहीं है अपडेट। सो फ्रेंड ये था इसका रिव्यू, उम्मीद आपको पसंद आएगा। पसंद आए लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी सारे वीडियोस आपको प्रॉपर टाइम पे देखने को मिलेंगे। माफ़ी चाहता हूँ कि इतने दिन में चैनल पे जो ना एक्टिवेट नहीं था और इसका बैटरी ड्रेन टेस्ट है या फिर न्यू फीचर है उसके वीडियोस नहीं आए थे। फीचर बेसिकली इसके अंदर कोई भी नया आया ही नहीं है, तो इस वजह से मैं इस वीडियो के अंदर एक लाइन में बोलना चाहूँगा कि फीचर बिल्कुल भी इस डिवाइस के अंदर नए नहीं आए थे, सिर्फ दो तीन नए बग ही ऐड हुए। सो फ्रेंड उम्मीद है वीडियो पसंद आएगी, पसंद है लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ किसी नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।